2019 में जब अतिया शेटी और केल राहूल एक रिलेशन्चिप में थे जिसके बारे में अतिया के फादर सुनिल शेटी को नहीं मालूम था तभी एक ऐसा सीन हुआ के सुनिल शेटी कहीं बाहर से वापस आये घर और उन्होंने अतिया और उनकी वाइफ मतलब सुनिल शेटी की वाइफ माना इन दोनों को बोला कि यह आपको पता है मैं केल राहूल को मिला एरपोर्ट पे तो अब अतिया और उनकी मम्मी को लोगा कि यह क्या हो गया तो दुनों ने एक बिश्री की दरफ देखा और कुछ भी नहीं बोला उसके बाद क्या हुआ बताते आपको कैसे मान गए सुनिल शेटी इमिरियेटली केल राहूल के लिए इंडियन फैमिली वैलियूज वाली एक मस्त स्टोरी अगर पसंद आया तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब और स्क्रीन पर डबल टब करें नंबर टू केल राहूल मैंगलॉर से बिलॉंग करते हैं और सुनिल शेटी भी मैंगलॉर के है तो भई सुनिल शेटी बहुत खुश थे कि उनकी बेटी को अपने इलाके और अपने कल्च्रल बैग्राउंड वाल लडगा पसंद आया